जोरदार कमाई के मौके आपको मिलते रहेंगे। निवेश के लिए अभी आपको कौन से सेक्टर्स और शेयर्स पर भरोसा करना चाहिए, अगर डायरेक्ट शेयर्स नहीं चाहिए तो किन फंड्स में पैसा बनेगा, और यहाँ से आपको वेल्थ जब बनानी है तो उसके लिए क्या कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो अपने ध्यान में रखने चाहिए। आइए, यह है हमारी खास पेशकश आओ वेल्थ बनाएं, जिसमें Zee Business के मैनेजिंग एडिटर anil singhvi भी हमारे साथ हैं और वो बताएंगे कि यहाँ से भी वेल्थ बनाने के लिए आपको आपको क्या कुछ करना चाहिए। जी, चार साल पहले से ये जर्नी हमारी शुरू हुई है और वहां से हमने देखा है जबरदस्त एक्शन आया। एक तो वेल्थ बनाने का जो रियल फॉर्मूला है वो तो मार्केट्स नहीं दिया है सर।
जी बिल्कुल दीप, और जनरली जब भी समय ख़राब होता है, मूड ख़राब होता है, माहौल ख़राब होता है, और तब अगर आपके पास या तो निवेश करने का पैसा हो, वो गोल्डन चांस है, न पैसा हो तो कम से कम आप बने रहें।
Yes.
अगर ये दो काम कर ले तो आपकी वेल्थ अपने आप बन जाती है। बारह हज़ार से Nifty गिरा था, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस में बारह हज़ार बारह हज़ार की Nifty ने लाइफ हाई, बारह चार सौ का हाई बना था, बारह चार सौ का लाइफ हाई था।
यस, बारह
गट गटा के मार्च दो हज़ार बीस में आप आ गए
साढ़े सात हजार,
साढ़े सात हज़ार की Nifty पे, लेकिन आपको वापस आज साढ़े सात हज़ार की Nifty साढ़े बाईस हज़ार, तीन गुना Nifty हो चुका है।
तीन गुना। यस
चार साल में तीन गुना। आज हम चौथी बरसी एनिवर्सरी जो कहना कह दे वो मनाना है, आज साढ़े बारह हज़ार, साढ़े बाईस हज़ार।
यस सर, बिल्कुल।
तो खाली इंडेक्स में आपका इतना पैसा बनता है। अब मैं आपको कुछ डेटा बताना चाहता हूँ, उससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि खराब समय, ये आइडियल डेटा है, not necessary कि इतने रिटर्न बने ही, लेकिन इतने ना बने, कुछ तो बनेंगे, अच्छे बनेंगे। मार्च 2020 के बॉटम में अगर आपने पैसा लगाया तो अब तक का आपका रिटर्न तीन गुना हो चुका है, यानी कि एक सौ सत्तानवे परसेंट, साढ़े सात हज़ार का दो सौ परसेंट रिटर्न गिन लीजिए तो साढ़े बाईस हज़ार हो जाता है ये।
जी। यस,
और पिछले चार साल में हर साल कंपाउंडेड, आप एनुअली कंपाउंडेड करें तो तीस परसेंट का रिटर्न आ रहा है।
तीस परसेंट
तीस परसेंट का कंपाउंडेड रिटर्न किसी भी हिसाब से बहुत ज़्यादा होता है, यह सालों साल नहीं रहने वाला है, लेकिन पिछले चार साल से ऐसा होता दिख रहा है।
करेक्ट,
तो ये बहुत बड़ी चीज़ है जो पिछले चार सालों में हुई है और आपको कमाई करके मिली।
बिल्कुल सर। तो अगर उस समय की गिरावट में आपने लमसम एक बड़ा पैसा बाजार में एक साथ जो पैसा लगाया जाता है ये हमने किया होता तो तब से अब तक किस तरह के रिटर्न्स आपके आ गए?
देखिए, लमसम अगर आपने पैसा लगा लिया कि भाई मैं बहुत ही स्मार्ट हूँ और उस समय मेरे एकदम हिम्मत वाला आदमी ने लगा दिया सात हज़ार पाँच सौ छः सौ हज़ार जो भी है, अगर उस समय आपने Nifty में एक लाख रुपए लगाए तो आपके एक लाख दो लाख बयासी हज़ार रुपये यानी कि लगभग एक सौ बयासी परसेंट के रिटर्न होते हैं।
डालूंगा,
बैंक Nifty अगर आपने उसने खरीदा होता तो आपके लगभग एक सौ पचहत्तर परसेंट के रिटर्न होते हैं। एक लाख रुपए आपके पौने तीन लाख रुपए हो गए। मिड कैप इंडेक्स ने गजब का प्रदर्शन किया है और तीन सौ चौदह परसेंट के रिटर्न दिया, यानी कि एक लाख आपके हो गए चार लाख तेरह हज़ार रुपये। और Nifty स्मॉल कैप में अगर आपने एक लाख रुपए लगाए तो चार लाख अट्ठाईस हज़ार, इसके रिटर्न आए तीन सौ अट्ठाईस परसेंट। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो कुछ कुछ केसेस में चार गुना से ज़्यादा पैसा हुआ है और बाकी केसेस में दोनों में Nifty बैंक Nifty में लगभग लगभग तीन गुना होता है।
तीन गुना आपका पैसा हुआ है। एसआईपी शुरू की होती या लगाई होती उस समय तो जो सॉल्ट ब्लाजेस,
बहुत बढ़िया। समझो आपने मार्च बीस में पहली एस I P दस हज़ार की डाली, दस हज़ार, चार साल हो गए, चार साल मतलब कितनी, अड़तालीस इंस्टॉलमेंट, चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, ये आपके सामने टेबल चार लाख अस्सी हज़ार, ठीक है।
राइट, चार साल हो गए, चार लाख अस्सी हजार,
अगर आपने <coughs> Nifty में एसआईपी किए छियालीस परसेंट, बैंक Nifty में किए तो बयालीस परसेंट एब्सोल्यूट रिटर्न है, और मिड कैप इंडेक्स में छियासी परसेंट और स्मॉल कैप में। <coughs> अब आप <coughs> एब्सोल्यूट रिटर्न है, समझो अगर आप चार साल के लिए उस समय में सबको इक्विटी मार्केट से डर लगता है, पैसा नहीं डालना है, एफडी कर लेते हैं,
करेक्ट, हम्म,
चार साल में कितने आते हैं? आठ परसेंट मान लो, बत्तीस परसेंट।
बत्तीस परसेंट, हाँ,
Nifty में सोल छियालीस परसेंट है, मिड कैप वगैरह में तो उससे भी डबल से ज़्यादा। अब सेफ्टी कम है लेकिन रिटर्न ज़्यादा है, तो लॉन्ग टर्म में ये आपके लिए बड़े फायदे की बात है, ये आप देख सकते हैं।
रिटर्न ज़्यादा। और उस समय याद है सर आपने एक शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी कराई थी, छः हफ्तों के लिए कहा था आपने, छः हफ्ते के लिए पैसे लगाए, छः साल बाद आप मुझे धन्यवाद करेंगे। चार साल बाद उसकी सिचुएशन कैसी है?
बहुत बढ़िया सिचुएशन है। वैसे तो सिचुएशन छः महीने में ही सुधर गई थी क्योंकि शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी में बहुत बढ़िया एक्शन आता हुआ दिखा था।
बिल्कुल,
तो मेरे ख्याल से दीप जो बढ़िया एक्शन हुआ है शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी में, अगर आपने लगाए छः हफ्तों में, ठीक है, पचास पचास हज़ार रुपये, क्योंकि शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी में जनरली आपके लिए
थोड़ा ज़्यादा आप अमाउंट भी लगा,
नेचुरली कि भाई थोड़े बड़े investor smart H N I kind of, तो तीन लाख रुपए अगर आपने लगाए तो उसमें रिटर्न आ रहा है आपका एक सौ इक्यावन परसेंट का, साढ़े सात लाख रुपए गए। बैंक Nifty में एक सौ छत्तीस परसेंट के रिटर्न है। मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर तो देखिए तीन तीन गुना हो चुके हैं, तीन लाख के साढ़े ग्यारह लाख रुपए आपके बन जाते हैं अगर आपने छः हफ्तों में पैसा लगाया होता तो।
ज़बरदस्त रिटर्न,
तो इसका मतलब क्या है, एसआईपी के रिटर्न और शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी के रिटर्न देखिए, एसआईपी का रिटर्न कितना है, हर हर महीने दस हज़ार की एसआईपी कर रहे हैं छियालीस परसेंट, और शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी का एक सौ पचास परसेंट।
छियालीस परसेंट, वहां से भी तीन गुना है जी।
तो इसमें एक मैसेज छुपा है, जब खराब हो मार्केट और मूड बहुत खराब हो तो तब आप एसआईपी को टॉपअप करिए या एग्रेसिवली एसआईपी कीजिए।
हाँ, ऐड करिए,
एक आपकी डिसिप्लिन से चल रही चलने दीजिए। जैसे आपने बात कर रहे थे कि भाई मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में कोहराम है, छह दिन की एसआईपी कर लीजिए,
यस बिल्कुल,
छह हफ्तों की कर लीजिए, जो आपको ठीक लगे। लेकिन जब खराब माहौल में आप एसआईपी दबा के करेंगे ना तो पैसे भी बहुत बढ़िया बनेंगे। ये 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 बड़ा एक लेसन है इसमें जो आपको
रियल वेल्थ खराब मॉल में ऐड करिए अपनी एसआईपी पे, टॉप अप करिए,
ऐड करिए, एग्रेसिवली करिए, और हाँ, ताकि क्या है, अब आप ये तो नहीं पकड़ पाएंगे कहाँ से घूमेगा, लेकिन कम से कम आपकी एवरेज एंट्री तो हो गई।
एग्जैक्टली,
और एवरेज एंट्री आपकी बाकी जनरल जो एवरेज एंट्री होती है उससे कहीं बेहतर एवरेज पे हो गई, क्योंकि उस समय ज़्यादा खराब था।
बिल्कुल हो गई, एग्जैक्टली,
सो ये प्लानिंग करेंगे तो आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर बनेंगे, स्मार्ट इन्वेस्टर।
और बढ़िया इस ये नई ट्रिक आपने सिखा दी, ये ध्यान रखिएगा अगली मार्केट
मैं तो फॉर्मूला काम कर रहा हूँ ना दीप मार्च से, मार्च 2020 से, इसीलिए अपने खटखट कर कर जहाँ पे बहुत मूड माहौल खराब लगे वहाँ पे आपको बॉटम पकड़ने के बजाय शॉर्ट ब्लास्ट है, चार छः आठ इंस्टॉलमेंट डिसाइड कर लो उस समय कितना अनसर्टेन है, जितना अनसर्टेन कम हो उतनी एसआईपी कम करो।
कर रहा है, बिल्कुल
अगर लग रहा है स्मार्ट है भाई एक दो हफ्ते की बात है, चार ही कर लो, ज़्यादा थोड़ी तो छः कर लो, डिपेंड्स।
करेक्ट, डिपेंड्स।
ठीक है, अब आते हैं बड़ी बात पर। तब तो मार्केट बॉटम पे थे, आज मार्केट लाइफ हाई पर है।
करेक्ट, बिल्कुल।
अब यहां से अगर पैसा बनाना है, क्या मौका दिखता है, क्या करना चाहिए?
हाँ, आजकल माहौल ठीक है वैसे पैसा लगाने का, बढ़िया है।
ठीक है, दो हफ्ते पहले तो बाजार में डर बना हुआ
हाँ हाँ, लेकिन लेकिन भाव है ना वो मार्च 2020 वाले है नहीं।
था, वैसे नहीं है, लाइफ हाई पर है इस समय।
प्रॉब्लम ये है, माहौल ये वाला चाहिए, भाव वो वाले चाहिए।
कॉम्बिनेशन तो मिलता नहीं,
तो भाई साहब देखो ऐसा है कि अब मैं ये सोचूं, ओ मैं एक जनरेशन पहले पैदा हुआ था तो 1979 में जब Sensex सौ था, मैं उस वक्त पैसा लगा लेता तो मेरा 725 गुना से पैसा 45, आज मेरी चौवन साल की तिरपन साल की उम्र है, तो मेरा तो 725 गुना हो जाता पैसा 45 साल में।
हो जाता, बिल्कुल हो जाता।
मैं क्या करूं, उसका कुछ नहीं हो सकता ना। जब हुआ था वो ऊपर वाले ने जब भेजा तब भेजा ना।
तब भेजा जी,
सो आज की बात करेंगे, अगर आपने मिस कर दिया मार्च 2020, उसके बाद 21, 22, 23, और अब आप सोचें कि क्या करूं, तो आपके लिए कुछ बहुत इंटरेस्टिंग और काम की चीज़ें जो एक एक करके बताता हूँ।
बताइए।
क्योंकि लाइफ हाई पे सबकी हिम्मत होती नहीं। बाज़ार लाइफ हाई पर है लेकिन सेंटिमेंट अभी भी लाइफ हाई जैसा नहीं है।
नहीं है,
वो एकदम अनाप शनाप तेजी, यूफोरिया, बबल, फ्रो, मतलब एकदम आज लो सुबह लो शाम को बेचो, आज लो कल बेचो, इस हफ्ते लो अगले हफ्ते बेचो, बढ़ेगा बढ़ेगा, वो सब सेटल हो गया।
सही बात है, सेटल हो गया,
सो सेंटिमेंट लाइफ हाई जैसा नहीं, वो अच्छी बात है।
सही बात है।
मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में काफ़ी कुछ करेक्शन अच्छा आ चुका है और अच्छे लेवल पर आ चुके हैं। तीसरा, अगले कुछ सालों के लिए इकोनॉमी का आउटलुक तो आपका अच्छा है ही, भाई इकोनॉमी बढ़िया करेगी तभी आप अच्छा करेंगे, तभी कंपनी अच्छी करेगी।
हम्म हम्म
तो आउटलुक बेहद मजबूत है, इसमें कोई डाउट नहीं। चुनावी नतीजे, जब विधानसभा चुनाव के तीन राज्यों में सरकार आई थी बीजेपी की, उस समय लोकसभा चुनाव के नतीजों को डिस्काउंट करके ऑलरेडी बाजार भागा भी है, काफ़ी हद तक वो डिस्काउंट कर चुका है।
समझ गए थे लोग, करेक्ट सर, यस,
जो आम चुनाव होंगे उसके नतीजों को कुछ हद तक बाजार डिस्काउंट कर चुका है।
बिल्कुल
तो अब इसमें एक पॉजिटिव क्या है?
जी।
पॉजिटिव ये है कि आपको ये सर्टेनिटी है कि भाई सरकार यही आ रही है।
हम्म
लेकिन नेगेटिव क्या है? नेगेटिव है कि ये तो आ ही रही है, लेकिन उससे पहले भाव भी तो वैसे हो गए।
अभी तो वैसे हो
और दूसरा, अगर 370 या 400 की बात करें उससे कमाई तो
तो
300 सीट के साथ भी सरकार बन जाएगी, सरकार बनने में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्या मार्केट चलेगा?
करेक्ट,
ये सवाल आने चाहिए ना।
बहुत सारे सवाल हैं। हम्म
बहुत सारे सवाल है, तो उसका जवाब इस लाइन में जो आपकी स्क्रीन पर है। नतीजे के बाद भी बा, बाजार में अगर किसी तरह का कोई करेक्शन आए तो थोड़े पैसे बचा के रखें, सारा पहले नहीं लगा देना।
अच्छा,
आपके रिस्क के पर रिस्क कितनी लेनी है, एकदम सेफ चलना चाहते हैं तो पचास परसेंट पहले, पचास बाद में। थोड़ा एग्रेसिव ठीक ठाक मॉडरेट है साठ परसेंट, बहुत एग्रेसिव पचहत्तर परसेंट, पच्चीस परसेंट तो कैश रखना ही है।
Got it, okay,
इलेक्शन के बाद के लिए। अगर इलेक्शन के बाद किसी भी वजह से नीचे आए तो सारा पैसा अभी नहीं लगाकर थोड़ा हाथ में रखे, मैं एवरेज करूंगा।
तब भी लगाएंगे,
प्रॉब्लम क्या, अगर अभी नहीं लगाएंगे और पता चला कि इलेक्शन के पहले तेईस हज़ार होगी Nifty और वहां से करेक्शन होगी बाईस हज़ार आ गया तो आपका क्या, कुछ नहीं ना, तब पच्चीस परसेंट आपका काम आ जाएगा।
सही बात है,
इसलिए नहीं लगाना ज़्यादा रिस्की है
करेक्ट,
लगाने से, लेकिन चूंकि रिजल्ट डिस्काउंटेड है कुछ हद तक प्राइस में, इसलिए आपको बचा के रखना।
लगाने से पैसा लगा
अब आप सोचोगे इलेक्शन के रिजल्ट भी आ गए, ठीक है, सब कुछ हो गया, अब नया क्या? और अब अब अगर सीटें 400 आ गई, 370 आ गई तब तो ठीक, 300 325 आ गई तो क्या, और फिर तो नया ट्रिगर क्या, फिर फिर क्यों फिर क्यों चलेगा?
तब तो ठीक, सही बात है।
फिर तो धीरे धीरे वही इकोनॉमी जब चलेगी ऐसा ऐसा नहीं, तब एक बड़ा ट्रिगर है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पहले लगाना है,
अच्छा, उसके बाद भी ट्रिगर है,
उसके बाद भी एक बड़ा ट्रिगर, ट्रिगर नहीं है बड़ा ट्रिगर है।
बड़ा ट्रिगर है,
और इलेक्शन के बाद अगर मार्केट गिरेगा तो पक्का इसलिए लगाना है। उसका एक ट्रिगर, ये आखिरी लाइन बहुत काम की, भारत और अमेरिका दोनों जगह ब्याज दरें घटना शुरू होंगी और अगली बड़ी तेजी वहां से बनेगी।
बताइए। हाँ, ये हम्म, ब्याज दरों पर तो अच्छा, ब्याज दरें तो कटना शुरू होंगी, अभी गारंटी नहीं कि एग्जैक्टली कब शुरू होंगी, तो फिर इस ऊंचाई पर ब्याज दरें हैं मार्केट के साथ साथ, तो फिर इस लेवल पर भी लगा सकते हैं पैसा?
हम्म बहुत बढ़िया सवाल है। मैं आपको ब्याज दर और बाजार का कनेक्शन एक बार जल्दी से बताता हूँ।
बताइए।
हमने पिछले चार बार के एनालिसिस किए हैं ब्याज दरों के साइकिल को। ब्याज दरें बढ़ती है, टॉप पर पहुंच जाती है और टॉप पर पहुंचने के बाद स्टेबल रहती है जो अभी है, उसके बाद घटना शुरू करती है, घटना होने के बाद स्टेबल रहती है और स्टेबल होने के बाद वापस बढ़ती है। जब ब्याज दरें टॉप पर पहुंचती है, स्टेबल रहती है, घटना शुरू होकर घटकर नीचे आ जाती है। इस पूरे पीरियड में ब्याज दरों के चार हमने जो साइकिल दिखे उसमें सब में मार्केट ने बहुत तगड़ा रिटर्न दिया आपके सामने देखो, Nifty 45 percent, bank Nifty 70, mid cap पैंसठ छियासठ परसेंट।
अच्छा,
तो ब्याज दरें जब बढ़ना रुक जाए और स्टेबल हो, जो कि अभी है, घटना शुरू नहीं हुई है, अभी स्टेबल है, अभी भी पैसा लगाने का टाइम।
राइट, स्टेबल है, ओ
सबसे बेस्ट टाइम क्या था मालूम है?
हम्म,
फरवरी 2023, जब आखिरी हाइक आई थी।
आखिरी हाइक आई थी, राइट,
आखिरी हाइक से अगर आप पैसा लिए तो अभी कितने बन गए होते, है ना, याद है?
बहुत बढ़िया बने, बहुत बढ़िया बने, बिल्कुल
और मिड कैप स्मॉल कैप में तो कितने भर भर के बने।
बिल्कुल साठ सत्तर परसेंट
कोई बात नहीं, आपने मिस कर दिया, अभी भी आप स्टेबल है, अभी भी रेट कटना शुरू नहीं हुए। जब घटना और कटना शुरू होंगे तब भी पैसा बनेगा। सो ब्याज दरों का कनेक्शन ये है कि आप अभी भी खरीदिए, होल्ड करिए, दरें घटेंगी तो भी होल्ड करिए और दरें घटना रुक जाए तब भी होल्ड करिए। जब दरें वापस बढ़ने के संकेत आए तब आपको प्रॉफिट बुक करके निकल जाना है। तो ब्याज दरों का ये बड़ा कनेक्शन है जिस पर आपको फोकस करना है। ब्याज दरों के घटने से अगला बड़ा ट्रिगर आएगा अमेरिका में। एक ही चीज़ हो सकती है उसमें, जब पहला कट आएगा तो उससे पहले मार्केट भाग सकते हैं, हो सकता है एक बार थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आए कि भाई आज चलो भाई इस चीज़ का इंतज़ार दो साल से कर रहे थे, कब ब्याज रहेंगे, घटना शुरू हुई, लेकिन कोई चिंता की बात नहीं, उसके बाद वापस बाजार बढ़ेंगे। सो ये आप ध्यान रखें, जब ब्याज दरों की आखिरी बढ़त होगी तब खरीदें, फटाफट ये लाइन्स आपके सामने आ जाएंगी। और अभी भी आप होल्ड करें, जब ब्याज दरें बढ़ना शुरू हो तब निकल जाए।
तब निकल जाए, ठीक है। अच्छा, ब्याज दरें घटना शुरू होने वाली हैं, तो फिर बताइए हर जगह पैसा बनेगा या कुछ सेक्टर्स हैं जो ज़्यादा पैसा बना सकते हैं, तब क्या करना?
देखो मार्केट चलेगा तो वैसे तो पैसा लगभग सब जगह बनता है, लेकिन अपने वो सब जगह उससे क्या लेन देना, कहाँ ज़्यादा बनेगा, कहाँ ज़्यादा बनेगा?
करेक्ट, कहाँ ज़्यादा बनेगा ये जानना है।
पहला बैंक्स, क्योंकि रेट सेंसिटिव है ना, ब्याज दरें घटते बैंक्स के काम आसान हो जाते हैं।
हम्म हम्म
एक वो जल्दी से पास ऑन करते हैं ना, <laughs> घटाते जल्दी से नहीं है, बढ़ाते जल्दी से है, तो उनके मार्जिन बढ़ते हैं, लोन्स बढ़ते हैं, ठीक है।
करेक्ट, मार्जिन बढ़ते हैं। हम्म
तो सबसे ज़्यादा बैंकिंग शेयर की परफॉर्मेंस आती है और दूसरे नंबर पे मिड कैप शेयर चलते हैं।
अच्छा,
हाँ, बैंक्स और मिड कैप। इसके अलावा Nifty में पैसा बनता है और ऑटो में बनता है। Nifty ऑटो दोनों सेक्टर अच्छे पैसे बना के रहते हैं, इनकी परफॉर्मेंस लगभग लगभग बराबर रहती है। सो क्या खरीदना है? बैंक्स और मिड कैप्स।
मिड कैप्स रेट्स पे। अच्छा, ये सब तो चलेंगे जब रेट्स कटेंगे। इस समय क्या पसंद आ रहा है सेक्टर के लिहाज से जहां पर निवेश किया जा सकता है?
इस समय आप मुझे पूछेंगे तो आ, जब ब्याज दरें स्टेबल है, मार्केट लाइफ हाई के आसपास है, सेंटिमेंट थोड़ा ढीला हो चुका है, सरकारी कंपनियां इस बुलन के स्टार परफॉर्मेंस सरकारी कंपनियां हैं और अभी भी इनमें जगह है, तो पीएसयू स्टॉक्स अभी भी चलेंगे।
जी, यस, अच्छा, सरकारी कंपनी से,
और क्यों चलेंगे? क्योंकि देखिए जो पिछले दस सालों में जो भारतीय बाजारों में बदलाव हुआ वो गवर्नमेंट की वजह से हुआ, गवर्नमेंट कंपनियों की वजह से हुआ, उसमें बड़ा बदलाव है उनके कामकाज करने के तरीके में, इनके बिजनेस में।
राइट,
तो पहला सरकारी कंपनी, इस सरकारी कंपनी में तीन तरह की सरकारी कंपनियां हैं जो मुझे पसंद है, defence, railway, power.
Okay,
Defence PSU, railway PSU, power PSU. No doubt इसमें अगर कोई कंपनी आपकी प्राइवेट सेक्टर की है वो भी जरूरी नहीं कि पावर मतलब आरईसी पीएफसी चलेंगे, टाटा पावर नहीं चले, ऐसा नहीं, पावर कंपनियां सब चलेगी, लेकिन डिफेंस, रेलवे और पावर की कंपनियां चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट सेक्टर की हो, इस पर आपको फोकस करना है। नंबर वन.
ठीक है,
मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स, आप ये बोलेंगे ये क्या है?
ये क्या है?
ऐसे शेयर जो बाजार के साथ डायरेक्टली जुड़े हैं, exchanges, BSE MCX, deposit CDSL, mutual funds, HDFC mutual fund, UTI, Nippon, Aditya Birla AMC, ये सब, ठीक है।
आ, exchanges, Nippon है,
रजिस्ट्रार ट्रांसफर एजेंट्स एक दो कैम्प्स वगैरह ये हैं, ब्रोकरेजेस ढेर सारे ब्रोकर्स लिस्टेड है, मोतीलाल ओसवाल से लेके आपका जेएम से लेके ये सारे, इनमें आपको चूज करना है आपको क्या पसंद है।
राइट, गॉट it,
वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, नए इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, डीमेट अकाउंट खुल रहे हैं, ट्रेडिंग अकाउंट खुल रहे हैं। आपको पता है एफएनओ का वॉल्यूम हमारा वर्ल्ड में हाईएस्ट हो गया, पूरी दुनिया में, तो इनको तो सीधा सीधा फायदा है ना।
world में हाईएस्ट है, बिल्कुल करेक्ट,
तो ये चलेंगे, ये बहुत बेहतरीन इस पे इस साल की और पिछली दिवाली नवरात्रि से जो हमारी एक थीम रही है आईटी और फार्मा शेयर की, वो अब भी पसंद है। देखो आईटी फार्मा शेयर में पैसे अच्छे बना के दिए, तो अब मैं हम सेलेक्टिव है, अब हर एक नहीं खरीदेंगे, अब सेलेक्टिवली खरीदेंगे। पसंद है लेकिन ऐसा अनाप शनाप नहीं, कुछ भी ले लो कुछ भी ले लो, ऐसा नहीं। अभी भी सबसे बढ़िया आपके लिए सरकारी कंपनियां, रेलवे, डिफेंस, पावर और मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर।
ठीक है।
कुछ नाम्स भी आएंगे इसमें?
नाम अभी हमने दिए, आप वेल्थ क्रिएशन पिक में मैं थोड़े से एक बार जल्दी से आपको कुछ और नाम बता दूं जो हमें पसंद आए थे। जीएमआर एयरपोर्ट हमने दिया था जो 150 के बड़े टारगेट के लिए। बीएसई हमारा इवेंचुअली टारगेट साढ़े तीन हज़ार का है। मैनकाइंड फार्मा, फार्मा स्पेस में से हमने एक ये फार्मा कम एफ एम सी साइड की ये दिखती है जो चार हज़ार का टारगेट रखे हैं। इंडस टावर तीन सौ टारगेट के तो बहुत नज़दीक आ गया, तीन सौ पचास का रख सकते हैं हम। महिंद्रा लाइफ हमें पसंद है, ये पंद्रह सौ रुपये तक के बड़े टारगेट के लिए खरीदना है तीन से पाँच साल के लिए। शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़ भी हमें अच्छा लगता है, चौबीस सौ का लक्ष्य उसके लिए। जोमेटो हमारा ऑल टाइम फेवरेट है, जो अब तो जेफरी जैसे लोग भी चार चार सौ रुपये के टारगेट दे रहे हैं।
लाइफ हाई पर है, चार सौ की बात कर रहे
सी डी एस एल यहाँ पर हमें लगता है अच्छे अट्ठाईस सौ तीन हज़ार तक के टारगेट इसके बन सकते हैं। सो दीप, इसमें सिंपल सी चीज़ है, दस दस परसेंट के फॉल पर आप इनमें एस आई पी करिए।
हैं।
जब भी कोई किसी वजह से बड़ी गिरावट है, कहीं कोई ब्लॉक डील हो रही है, कहीं कुछ और हो रहा है, शांति से बैठ जाइए, ले लीजिए।
ठीक है सर, डन। कुछ दिन पहले एक बड़ी पॉपुलर रिसर्च आपने करी थी, सोना या Sensex, जरा एक बार इसका भी रिकैप समझाइए, पैसा कहां बनेगा?
हमने पिछले 45 साल के आ, सोने और Sensex के हमने ये निकाले हैं, 1979 से 2023 2024 तक के ये है। और इस दौरान सो, सोने ने दिया है 722 गुना रिटर्न, सॉरी सड़सठ गुना, और Sensex ने 722 गुना। कैसे? क्यों 1979? 1979 में Sensex की शुरुआत होती 100 से, आज बहत्तर हज़ार पाँच सौ के आसपास से 725 गुना मान लीजिए स्ट्रेट।
यस, मान लीजिए।
सोना उस समय नौ सौ सैंतीस रुपये प्रति दस ग्राम तोला था, आज सड़सठ हज़ार के आसपास है, तो हज़ार से सड़सठ हज़ार गिन लीजिए, सड़सठ टाइम। तो सोने के रिटर्न के मुकाबले में Sensex के रिटर्न बहुत बेहतर है, तो Sensex हमेशा आउट परफॉर्म करता हुआ है।
बहुत बेहतर है।
लेकिन एक और इंटरेस्टिंग, अच्छा, और इसमें एक चीज़ और कि 1979 से अब तक सोने ने लगभग लगभग पौने सोलह परसेंट, Sensex ने पौने सोलह परसेंट कंपाउंडेड रिटर्न दिए, और ये Sensex का रिटर्न है, इसमें डिविडेंड नहीं जुड़ा है और फंड आपको इससे ज़्यादा दिए होंगे।
कंपाउंडेड रिटर्न दिया,
सो आपको एक इंडिकेशन देने के लिए कि सोने के मुकाबले में लॉन्गर टर्म में Sensex यानी कि इक्विटी कहीं ज़्यादा बेहतर है।
इक्विटी
लेकिन एक चीज़ दीप जो और दिख रही है, सोने में जो रिटर्न आया वो सिर्फ दस परसेंट के और इसमें सोलह परसेंट के। आपको ये देखने में छोटा लगेगा, लेकिन जब आप पैंतालीस साल में कंपाउंडिंग करते हैं तो इसका फ़र्क कितना होता है, सड़सठ टाइम से सात सौ पच्चीस टाइम।
कंपाउंड करेंगे बहुत बड़ा होता है। एग्जैक्टली,
एक चीज़ जरूर है जो बताना होगा कि पिछले दस सालों में वो बात नहीं रही।
यस,
आ, सोना आ, नहीं, बीस साल में, बीस साल में दो हज़ार चार से दो हज़ार चौबीस तक सोना और Sensex बराबर रिटर्न ग्यारह टाइम हुए।
बीस साल ग्यारह टाइम हुआ,
तो अब सोने ने पीछे से कैचअप किया है। तो ऐसी सिचुएशन में ये बिल्कुल भी ठीक नहीं कि आप हंड्रेड परसेंट इसे इक्विटी में भी पैसा लगाओ कि रिटर्न बोला। अब गोल्ड भी अच्छा रिटर्न दे रहा है तो थोड़ा आपका बीस परसेंट इन्वेस्टमेंट गोल्ड में हो सकता है, पंद्रह से बीस परसेंट ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपका इक्विटी में होना चाहिए। थोड़ा बहुत डेट और अलग रियल एस्टेट वगैरह में रखे तो वो अलग बात है।
ठीक है। और उसमें तो आजकल बहुत सारे विकल्प भी हैं, ईटीएफ हैं, बॉन्ड्स हैं।
एब्सोल्युटली।
चलिए, अब बताइए, इक्विटी में आपने डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की तो बात कर दी, अगर इक्विटी फंड्स में पैसा लगाना है तो आपको क्या पसंद है?
देखिए, मुझे जो फंड्स पसंद है इक्विटी फंड्स इस वक्त, वो तीन तरह के फंड्स पसंद है। सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है funds flexi cap fund. Flexi cap fund वो है जिसमें आप पैसा डाल दीजिए, कितना पैसा लार्ज कैप में लगाना चाहिए इस वक्त, कितना स्मॉल कैप में, कितना मिड कैप में, क्या प्रोपोर्शन होना चाहिए, ये आप डिसाइड नहीं करोगे, फंड मैनेजर डिसाइड करेगा, जो आपसे मेरे से ज़्यादा समझदार है।
अच्छा, करेक्ट करेक्ट,
आप उसकी समझदारी से ही कुछ ध्यान में रख के तो उसको फीस दे रहे हो और पैसा दे रहे हो कि भाई तू लगा।
हम्म, करेक्ट सर, करेक्ट,
हुँ? तो फ्लेक्सी कैप फंड जहाँ फंड मैनेजर को आज़ादी है कि large cap, mid cap, small cap में कैसे मूव करना है।
जहां लगाना है।
क्लियर? पहला। दूसरा मल्टी कैप, ताकि आपको सिर्फ स्मॉल या मिड कैप या लार्ज कैप ही न रहे।
हम्म
कभी लार्ज कैप अंडर परफॉर्म करते हैं, कभी स्मॉल कैप अंडर परफॉर्म करते हैं, तो थोड़ा आपका मल्टी कैप में 50% इक्विटी आपका लार्ज कैप में हो गया, 25 मिड कैप में, 25 स्मॉल कैप में हो गया, तो इसमें भी आपको तीनों चेक का फायदा मिल जाता है। तीसरा मल्टी एसेट एलोकेशन में तेजी तो भाई साहब ऐसा तो नहीं खाली इक्विटी में हो रही, तेजी तो गोल्ड में भी है। अब आपको लगता है इक्विटी के साथ गोल्ड भी डालता तो इक्विटी का शेयर तो मैंने नीचे में बिक जाता, गोल्ड तो नहीं बिकता, तो गोल्ड तो आपने मिस कर दिया। अच्छा, दूसरा डेट, अब हाईएस्ट लेवल पे ब्याज दरें हैं, अब यहाँ से नीचे आएगी तो फिर फिक्स इनकम में डेट में भी तो पैसा बनेगा।
हम्म, करेक्ट करेक्ट, बिल्कुल।
तो एक मल्टी एसेट एलोकेशन फंड जो अलग अलग एसेट्स में लगाते हैं वहां भी पैसा लगाना, ये तीन है।
अच्छा, इन तीन कैटेगरीज में कुछ फंड्स के नाम जो आपको पसंद?
हाँ, मुझे पता आप लोग, मैं तैयारी करके आया हूँ, नाम पूछे वगैरह आप मानेंगे नहीं। तो फ्लेक्सी कैप वगैरह इक्विटी फंड में जहाँ पैसा लगाना, मैं पहले इक्विटी के बता देता हूँ।
राइट सर,
तो जो मैंने चार पांच मेरी पसंद के चुने हैं, आप अपनी पसंद से अपने एडवाइजर से बात करके लेते हैं। एक पराग पारिख का फ्लेक्सी कैप फंड है, वो एक ही फंड है इनका, जो सभी आ, वो इनके पास एक ही रखा है इन्होंने, जो विदेशी शेयरों में भी यही पैसा उसी में लगाते हैं, लार्ज कैप लेना हो स्मॉल कैप, ये ये देश का पहला फ्लेक्सी कैप फंड कह सकते हैं एक तरह से।
करेक्ट
तो ये बढ़िया फंड है, एक इसमें लगा सकते हैं। क्वांट म्यूचुअल फंड का एक बढ़िया मल्टी कैप फंड है, सॉरी हाँ निप्पॉन का है, Nippon India multi cap fund है, वो दूसरा है। क्वांट मल्टी एसेट फंड है जो अलग अलग एसेट्स में पैसा लगाता है।
जी,
और H D F C mid cap opportunity fund है,
हम्म, काफी पॉपुलर है तो।
ये पॉपुलर है। तो अगर आपको मिड कैप में मजे लेने हो अच्छा है। और क्वांट स्मॉल कैप फंड, अगर छोटे फंड में, छोटे में मैंने इसलिए थोड़ा एग्रेसिव फंड दिया है, क्वांट स्मॉल कैप फंड पहले से एग्रेसिव होते हैं स्मॉल कैप, फिर और एग्रेसिव। ये ये चार पांच फंड है जो आप कर सकते हो।
डेट फंड्स में कुछ पसंद है आपको?
बिल्कुल पसंद है। और डेट फंड में भी थोड़ा पैसा आपका लगाना ही चाहिए, क्योंकि घटती हुई ब्याज दरों का फायदा यहाँ मिलेगा। H D F C corporate fund, corporate bond fund वो अच्छा है। आदित्य बिरला सन लाइफ का कॉर्पोरेट बॉन्ड फंड, तो कॉर्पोरेट बॉन्ड में फंड में आपको थोड़ा सा गिल्ट से ज़्यादा रिटर्न मिलेंगे।
राइट, रिटर्न
और ब्याज दरें जब घटती है ना तो है ना कंपनी की बैलेंस शीट थोड़ी बेहतर होने लगती है, तो वहाँ पर कॉर्पोरेट बॉन्ड वाले फंड में रिस्क कम हो जाती है, गिल्ट्स के मुकाबले में इनकी रिस्क थोड़ी कम होती है।
राइट,
आईसीआईसीआई क्रेडिट रिस्क फंड, बढ़ती बढ़िया इकोनॉमी में, जब खराब इकोनॉमी से इकोनॉमी अच्छी होने लगे और ब्याज दरें घटने लगे तो क्रेडिट रिस्क फंड आपको बढ़िया पैसा कमा के देता है। थोड़ा सा रिस्की है लेकिन आपका रिटर्न बढ़िया बन सकता है। और Franklin India dynamic accrual fund ये एक और फंड है जहां आप निवेश की सोच सकते हैं।
ठीक है, और इन दोनों का मिक्सचर चाहिए हो, हाइब्रिड फंड चाहिए हो,
लेना ही चाहिए, बिल्कुल लेना चाहिए, क्योंकि जब आपको पता है कि पैसा इक्विटी और डेट दोनों में बन सकता है तो आपको मिक्स लेनी चाहिए। और मिक्स के लिए सिंपल आप दिमाग मत लगाओ। दो फंड मैं आपको बताता हूँ, लो एक H D F C balance advantage, शानदार, आंख बंद करके मस्ती से बैठ जाइए, इक्विटी डेट दोनों का समागम है, मिक्स है। और दूसरा है ICICI Prudential equity and debt fund, ये दोनों स्कीम्स है जिनमें आप पैसा लगा के आराम से बैठिए। तो जिन लोगों को शेयर खरीदने वो हमने शेयर भी बताए, जिन लोगों के फंड्स में पैसा लगाने, इक्विटी में लगाना हो, मल्टी एसेट में लगाना हो, डायनेमिक फंड्स में लगाना हो, बॉन्ड फंड में लगाना हो, हाइब्रिड फंड में लगाना हो, ये आपके लिए वेल्थ क्रिएशन का पूरा फॉर्मूला इस साल के लिए।
बिल्कुल। तो एक जो सच्चे सेंस में हमने बोला आओ वेल्थ बनाएं, वेल्थ बनाने का आपने सीक्रेट बता दिया।
बिल्कुल बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात, ये तो रिकमेंडेशन है, लेकिन अल्टीमेटली आपका पैसा डिसिप्लिन से बनेगा, रेगुलर इन्वेस्टमेंट से बनेगा, लॉन्ग टर्म का विजन रख के अच्छे इन्वेस्टमेंट में बने रहने से बनेगा।
एग्जैक्टली,
पैसा बार बार उठापटक करने से नहीं बनता, बिल्कुल अच्छे फंड्स में पैसा डाल के शांति से बैठ जाने से बनता है।
बस कहाँ जाएंगे, यहीं आएंगे।
बिल्कुल।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी। रोज़ तो आप हमें सलाह देते ही हैं बाजार की। वेल्थ क्रिएशन वीक में पिछले दो हफ्तों से कुछ बढ़िया रिसर्च और स्टॉक्स और बाकी बाजार में वेल्थ बनाने के फॉर्मूला, और आज जो पूरा मिश्रण इसका बताया है, यहाँ से भी लाइफ हाई पर भी वेल्थ बन सकती है, ये कॉन्फिडेंस देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर इस शो में हमारा साथ देने के लिए। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस खास सीरीज में हमारा साथ देने के लिए।